हेलो फ्रेंड्स में हूँ छाया और मेरे किचिन में आपका स्वागत है आज हम बच्चों के लिए स्पेशल सेंड्विच बनाएंगे जो बच्चे सेलेड या सबजियां खाना पसंद नहीं करतें उनके लिए बेस्ट आप्शन है कि आप उनके ये हिल्दी वेजिटेबल सेंड्विच बना कर दें तो चलिए इसी बनाना शुरू करते है सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे सभी सबजियों की कॉन्टिटी हमें सेम लेना है तो सबसे पहले हम डालेंगे वनफोर्थ कप ग्रेटेट गाजर वनफोर्थ कप ग्रेटेट पत्ता गोबी वनफोर्थ कप प्याज वारिककेटी हुई वनफोर्थ कप शिम्ला मिर्च वारिककेटी हुई वनफोर्थ कप ग्रेटेट बीट तीन से चार बड़े चम्मज मियोनिस डालेंगे वनफोर्थ कब ग्रेटेट चीज हाफ टीस्पून ओरिगेनो वनफोर्थ टीस्पून चिली फ्लेक्स वनफोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर टू से थ्री पिंच नमक डालेंगे हाफ टी स्पून इटेलियन सीजनिंग अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे तो सेंडविच के लिए स्टफिंग बन कर त्यार है अब हम सेंडविच बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने ब्राउन प्रेड ली है आप इसे वाइट प्रेड से भी बना सकते हैं तो सबसे पहले ब्रेड के कॉर्नर्स को काट कर अलग कर देंगे तो ज़्यादा ज़्यादा हमें नहीं काटना है और बीना काटे पे आप इसे बना सकते हैं अब हम ब्रेड पर स्टफिंग अपलाएं करेंगे हमें अच्छे से स्टफिंग लगाना है और इसे चारो तरफ अच्छे से फिलाएंगे अब हम इसे दूसरी बेट से कवर कर देंगे और इसे अच्छे से प्रेस करेंगे बीच में से इसे कट कर देंगे इसी प्रकार से हम सारे सेंडविच बनाएंगे इस सेंडविच को आप चाहें तो ग्रिल भी कर सकते हैं बहुत ही इजी और टेस्टी सेंडविच बन कर तियार है बीट रूट के कारण इस सेंडविच का कलर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राइ करें रेसेपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें फेमली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चेनल पर ना है तो चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक्यू